Hello everyone, you are welcome back to class. आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं Deliverance By Prem Chand। आप लोगों को सारी समरीज बाकी पोइट्री एंड ड्रामा सेक्शन के सारी मिल चुके हैं। अब हम ट्रांसलेशन वाला पार्ट शुरू कर रहे हैं और ग्रुप में बाकी चीज़ें आप लोगों को ऑलरेडी दे चुका हूं और इनके पीडीएफ्स भी आप लोगों के पास ऑलरेडी अवेलेबल हैं। तो अब मैं आप लोगों के साथ में इसे डिस्कस करूंगा। पहला, पहली बात आप लोगों को याद रखनी है कि इसका जो आ, एक ट्रांसलेशन हम जिसे बोलेंगे वो है सदगति। डिलीवरेंस मीन्स क्या, आप हिंदू मैथोलॉजी या इसके कॉन्टेक्स्ट में इसे देखेंगे तो सदगति का मतलब होता है कि एक अच्छी जगह ना मरने के बाद, ठीक है। तो ये जो स्टोरी है वो मुंशी प्रेमचंद जी ने लिखी है, और लेकिन पहले हम इसकी समरी पूरी देखेंगे, डिटेल्ड समरी देखेंगे। उससे पहले आप लोगों को कुछ चीज़ें लिख लेनी है, आप नोट डाउन कर लीजिए उन्हें। जैसे कि पहली चीज़ है कि प्रेमचंद जी का ओरिजिनल नाम जो था वो था धनपत रॉय, ठीक है। तो आप लोगों को याद रखना है धनपत रॉय श्रीवास्तव, उनका नाम था श्रीवास्तव, ठीक है। एक तो ये टॉप, ये आप लोगों का यहाँ से क्वेश्चन आएगा। दूसरा आएगा कि मुंशी प्रेमचंद जी का जो जन्म था वो कब हुआ था, तो आप लोगों को याद रखना है कि उनका जन्म 31 जुलाई 1880 को हुआ था, 1880। तो मोस्ट प्रोबेबली 80 याद रखना है, जो कि मैंने आप लोगों को बताया शॉर्ट ट्रिक कि इस तरह से आप लोगों को याद रखनी है, डिजिट याद रखनी है। और 1936, 1936 में उनकी क्या हो गई थी, डेथ। इसके अलावा जो उनके, आ, उनका जो पेन नेम है वो क्या है, मुंशी प्रेमचंद, आप लोगों को याद रखना है, ये उनका पेन नेम था। मुंशी प्रेमचंद के साथ साथ उनका एक और पेन नेम था जो कि आप लोगों को याद रखना, उनका पेन नेम था नवाब रॉय, नवाब रॉय। यहां से क्वेश्चंस बनेंगे आप लोगों के, इनके बैकग्राउंड से क्वेश्चंस बनते हैं। और इनकी जो वाइफ थी, उनकी वाइफ का नाम था शिवा रानी देवी, तो इसे आप लोगों को याद रखना है, शिवा रानी देवी। इन चीजों को आप लोग याद कर लीजिए। बाकी इसका सदगति के काफी सारे नाटक बाद में बने हैं, और जो इनका नाटक जो बना था वो था आप लोगों का मूवी में आया था, वो आया था 1981 में। और जो नाट्य रूपांतरण इसका बनाया गया था वो था चित्रा मुदगल जी ने बनाया था, ठीक है जी ने। अब ठीक है, इसके अलावा मैं आप लोगों को मुंशी प्रेमचंद की एक डिटेल्ड वीडियो दे दूंगा पूरी, जिससे कि उनका जो बैकग्राउंड है वो कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन फिलहाल आप लोग क्लास के लिए ये कर लीजिए, इतनी, इतनी चीजें कर लीजिए, और बाकी हम मुंशी प्रेमचंद जी को डिटेल में पढ़ लेंगे, ठीक है, बैकग्राउंड के लिए। बाकी क्वेश्चंस मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ से आप लोगों के इतने बन जाएंगे। अब चलिए शुरू करते हैं। Munshi Premchand is the pen name of famous Hindi Urdu writer Dhanpat Roy Srivastava. जैसे कि मैंने आप।
लेकिन आप लोगों को बता दूं कि भी उनका पेन नेम था, ये आप लोगों को याद रख लेना। अगर आप लोगों को क्वेश्चन आए कि नवाब रॉय किसका पेन नेम था, तो मुंशी प्रेमचंद जी था। He is considered the emperor of Indian novelist और सिंपली उनको एम्परर माना जाता है। बहुत सारी नॉवेल्स उन्होंने लिखी है और बहुत ही शानदार लिखते थे। Premchand has written more than twelve novels, उन्होंने ट्वेल्व नॉवेल से ज़्यादा लिखी हैं। Hundred of short stories, short stories बहुत सारी लिखी है उन्होंने। Deliverance by Premchand is among those short stories originally written in Hindi translated to English. वो लिखी तो हिंदी में गई है लेकिन उन्हें ट्रांसलेट किया गया है english में। अब जो जो की मैं आप लोगों को आ, करता जाऊंगा, बाहर निकालता जाऊंगा, मीन्स उन्हें मार्क करता जाऊंगा, आप लोगों को सिर्फ कीवर्ड से लिखते हुए चलना है, स्टोरी आप लोगों को याद हो जाएगी सुनकर ही। Original title of Deliverance is Sadgati salvation, जो कि मैंने कहा ना साल्वेशन मीन्स होता है मुक्ति, ठीक है, तो इसका मतलब क्या होता है मुक्ति। Deliverance from worldly attaining the transcendental state where there is no rebirth. अब देखिए मुक्ति क्या होता है, या कहा जाता है कि जब हम एक जो जीवन मरण का जो एक चक्र है उससे मुक्त मुक्त हो जाए तो उसे हम क्या कहते हैं, सदगति कहते हैं। इस इसका मतलब ये तो हो सकता है कि ये पूछा जाए कि सदगति का english वर्ड क्या है, तो वो है आपका salvation. The short story Deliverance by Premchand is criticism of Hindu society. यहाँ पे हिंदू सोसाइटी को टारगेट किया गया है, वेयर कास्ट सिस्टम और बेसिकली कास्ट सिस्टम को टारगेट किया गया है, rules society above all rules. The title may portray a positive moment within the story. However, the protagonist finds everything in life difficult and his ending is not transcendental at all. और कोई उनका जो आ, हम कहें कि जो एंडिंग है स्टोरी की वो ट्रांसेंडेंटल उसे हम नहीं मान सकते हैं, ठीक है, कि मतलब उसको मुक्ति मिल गई हो, उसे तो वो सिर्फ जीवन से मुक्ति मिली थी। Deliverance By Premchand, ये अब हम डिटेल में आप लोगों को पूरी स्टोरी के लिए कैरेक्टर्स को बाहर जरूर निकाल लीजिए। बाकी शॉर्ट नोट्स मैं आप लोगों को हर स्टोरी का बना के दूंगा, ठीक है, शॉर्ट नोट्स आप लोगों को फाइल मिल जाएगी इसकी, पब्लिकेशन डेट्स वगैरह सारी चीजें। He was a tanner, tanner है जो uh, चमड़े का का, काम करते थे, ठीक है, चमड़े का काम करते थे को बनाने का। Is preparing for his daughters, is concerned about the arrangements. Daughter की एंगेजमेंट होनी है और उसे क्या है अरेंजमेंट करने हैं। He and his wife Jhuria, अब दूसरा कैरेक्टर आ गया है, his wife Jhuria clean the house and plaster it with cow dung to make it comfortable for the visiting priest. अब उनके घर में जो प्रीस्ट आना है उसका उसके लिए उन्होंने क्या किया है, अपना पूरे घर को साफ सफाई की है, उसको प्लास्टर करके रखा है। They realise there is no cot.
कोई चारपाई नहीं है जिसपे वो प्रीस्ट को बिठा पाए। Priest to sit on and Jhuria suggest getting one from Thakur of the Kayastha caste. वो कहते हैं कि जाके झुरिया कहती है कि ठीक है ठाकुर के घर से ले आएँगे जो कि कायस्थ कास्ट के हैं। दुखी बिकम्स इन्फ्यूरिएटेड, वो गुस्सा हो जाता है by the suggestions and chides और डांटता है वाइफ को for thinking about ask for help. अब वो कहता है कि तुम ठाकुर से हेल्प लोगी। They decide to clean their own cot but have doubt about whether the priest will find it suitable. अब वो सोचते हैं कि चलो कॉट को साफ सफाई की जाए, लेकिन फिर भी उनको डाउट रहता है कि क्या प्रीस्ट इसमें बैठेंगे या उनको ये पसंद आएगा। To compensate for the cot, अब वो सोचते हैं कि चलो कॉट का कुछ ऑप्शन ढूंढते हैं। Dukhi plans to make leaf plates. अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आप लोगों को किस तरह से बन जाएगा। क्वेश्चन बन जाएगा कि जब उनका पास कॉट नहीं था, अरेंज नहीं हो पाया, तो उन्होंने क्या अरेंज करने की कोशिश की थी। तो उन्होंने leaf plates from leaves of the mahua tree, mahua tree के जो लीव्स थे उन्हें लेने की कोशिश की, विच आर कंसिडर्ड प्योर। और क्यों लिए गए थे वो महुआ ट्री के, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए, क्योंकि महुआ ट्री के जो पत्ते होते हैं उन्हें क्या माना जाता है, पवित्र माना जाता है। Jhuria offers to make the plates and Dukhi agrees. और झुरिया जो है वो कहती है ठीक है मैं प्लेट्स बनाऊँगी। दुखी एग्री हो जाता है, कैरेक्टर का नाम ही दुखी है। Asking her to remind him offerings for the priest. अब वो कहती है प्रीस्ट को कुछ जो दान दक्षिणा देनी है उसके बारे में भी बात करते हैं। Dukhi insist on using a leaf plate instead of metal plate for offering. Dukhi कहता है कि तुम्हें क्या करना है कि उसको जो पंडित आएँगे उनको क्या किया जाएगा, लीफ प्लेट दी जाएगी और मेटल प्लेट नहीं दी जाएगी। He instructs Jhuria not to touch anything. वो कहता है झुरिया को कि कोई भी चीज आपको क्या नहीं करनी है, टच नहीं करनी है। Specifies uh, offerings to be bought including flour, rice, ghee, salt, turmeric and uh, four anna coin और पंडित जी को। Dukhi considers taking either of Gond's daughter. अब वो बोलता है कि इसकी खुद मत लाना ये सारी चीजें, ये सारी चीजें कौन लाएगा, गोंड्स डॉटर लाएगा। एंड भुजिन टू ऑफरिंग्स, और दूसरा कौन है, भुजिन को क्या किया जाएगा, ऑफरिंग्स, जो भी चीजें दान, दान जो भी देना है वो क्या देगा, डायरेक्ट झुरिया नहीं देगी, अनटचेबल माना जाता था, तो उन बाकी कौन देगा, भुजिन देगा, ठीक है। एट the pandit house, अब दुखी चला जाता है कहाँ, पंडित के घर पे। Dukhi prepares a bundle as a gift for priest Pandit Ghasiram. यहाँ पे क्या है, पंडित घासीराम क्या है, आ, पंडित का नाम है। And whom he told in high regard and he holds in high regards and considers a divine figure माना जाता है।
देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन बनेगा आपका कि दुखी क्या लेके गया था, तो बंडल ऑफ ग्रास लेके गया था उसकी काव के लिए, उसकी गाय एक बंडल ऑफ ग्रास लेके, क्योंकि उसके पास बाकी चीजें होती नहीं है। ही राम, वो घासी राम के लिए वेट करता है, who is known for his strict adherence to ritual timings. और वो करता है कि वो काफी स्ट्रिक्ट होता है अपना जो रिचुअल टाइमिंग्स है, पूजा पाठ का जो टाइम है। When the priest utmost respect by immediately standing up, uh, lying flat on his uh, chest, standing up again and folding in reverence. और सम्मान के लिए ये सारे काम वो करता है। वहां पे वो लेट जाता है जमीन पर और पहले खड़ा होता है, लेटता है चेस्ट से और फिर जाके अपने हाथ जोड़कर खड़ा हो जाता है। Priest notices Dukhi's presence and inquire about the reason for his visit. अब दुखी क्या करता है, वो पूछता है उसको, प्रीस्ट पूछता है दुखी को कि तुम्हारा रीजन क्या है यहाँ आने का, indicating a social and religious hierarchy between the two men. अब यहाँ पे क्या है, सोशल हायरार्की है, मीन जो प्रीस्ट है वो ऊपर है और जो दुखी है वो कास्ट सिस्टम में नहीं, ठीक है। अब उनकी हायरार्की यहाँ पर शो होती है। Dukhi explains to the priest why he has come, वो बताता है कि मैं क्यों आया हूँ। And priest agrees to come in the evening to finalize the date for the engagement. अब वो कहता है कि ठीक है मैं शाम को आऊंगा और डेट फाइनलाइज कर दूंगा। Dukhi ask where to place the grass bundle, वो कहता है ये जो घास का बंडल है कहाँ रखूं मैं। And priest tell him to keep it near the cow, वो कहता है चलो गाय के पास रख दो। Pandit Ghasiram then gives Dukhi several errands, वो उसको छोटे छोटे टास्क देता है, मीन्स मतलब ही छोटे छोटे काम होता है घर के, to complete before evening including sweeping, sweeping the door and plastering. वो उसको छोटे छोटे बहुत सारे घर के काम पकड़ा देता है। Bringing four sacks of straw from a field. और यहाँ पर आप लोगों को याद रखना है कि दुखी घर से खाकर नहीं आया होता, बिल्कुल भूखा रहता है। ब्रिंगिंग वो बोलता है कि चार बोरे क्या ले आना, आज स्ट्रॉ के ले आना फील्ड से, एंड चॉपिंग वुड, और लकड़ी काटने का काम दे देता है। इतना सारा काम उस बेचारे को मिल जाता है। दुखी is hard work. अब यहाँ पे जो दुखी है ज़्यादा हार्ड वर्क होता है। Dukhi immediately starts working and complete sweeping, plastering as instructed by the priest. उसने झाड़ू लगाया, प्लास्टरिंग की, मीन्स जो गोबर से लिपाई पुताई होती है वो पूरा कर दिया उसने। By noon Dukhi who has anything since morning feels hungry. अब दुखी जो है वो क्या करता है, भूखा होता है, उसे भूख लगती है। However he can not go home as his absence would anger the priest. अब वो क्या होता है कि वो घर नहीं जाता है और क्योंकि उससे जो प्रीस्ट है वो एंग्री हो जाएगा।
He decides to continue working and of the log, और वो चाह वो लकड़ी को काटता है। Despite his effort the log which has thick knot refuse to break. और क्योंकि वो जो लॉग होता है, जो डंडा होता है, वो बहुत मोटा होता है, वो उसे Dukhi becomes frustrated as he sweats profusely. The axe slips and he struggles to catch his breath, but log remains intact. अब यहाँ पे क्या होता है, उसकी जो एक्स है, ठीक है, जो कुल्हाड़ी है, वो स्लिप हो रही होती है और वो परेशान हो रहा होता है इस चीज से। Feeling that having tobacco would give him strength, Dukhi ask neighbour Gond, ठीक है, नेबर में कोई कौन होता है, गोंड होता है, उसे कहता है कुछ टोबैको दे दो, and tries to get fire from priest house, और प्रीस्ट के घर से क्या लेता है, कुछ आग ले लेता है। वर्ड यूज हुआ है स्टोरी में भी, ठीक है, इन हर हाउस आगे फ्यूरियस हो जाती है, गुस्सा हो जाती है। Dukhi realizes his mistakes mistake and sincerely for entering a Brahmin's house, acknowledging the cultural taboo associated with the, with his action. जो एक्शन था उसके साथ एक कल्चरल टैबू बना हुआ था, मीन्स uh, जो लोग uh, ये बातें जानते होंगे कि ये जो भेदभाव था वो काफ़ी टाइम तक चला है और इवन अभी भी काफ़ी जगह ये भेद देखने को मिलता है। इवन हम ये कहें कि काफ़ी सारी चीज़ें चेंज हुई है, बट अब जाके वो पचास साल का इन चीज़ों में टाइम लगा है और मुझे लगता है कि अगले सौ साल और लगेंगे जब तक ये बिल्कुल क्लीन होगा और बाकी सारे लोग एक तरह से बिहेव करना शुरू करेंगे। और यस, दोनों जो community है, जो हायर community है, जो लोअर community है समाज में, उन्हें एक तरह से इस चीज़ को टाइम देना चाहिए। ये मेरा मानना है कि एक टाइम देना चाहिए। जो हायर सोसाइटी है उसे भी अपने आप को थोड़ा सा लिबरल बनाने की कोशिश करते रहनी चाहिए। जो न्यू जनरेशन है हमारी तरह उस उसको, और जो लो जनरेशन है उसको भी इस चीज़ को बहुत ज़्यादा मीन्स अपने दिल को कहीं ना कहीं जो चीज़ें हुई हैं उन चीज़ों को एडजस्ट करके और दोनों को साथ लेकर चलना चाहिए, जिसका फ़ायदा कोई तीसरा ना उठा पाए। तो ये सारी चीज़ें चल रही थी उस टाइम पे, ये कहानी।
भी इस तरह से बिहेव होती हैं इस चीज से। ऑलराइट, सो हायरार्की है ना, मैं खुद अपने ब्राह्मण फैमिली से आता हूँ तो मैंने खुद देखा है कि ये सारी चीज़ें थी, लेकिन आज की डेट में नहीं है। मीन्स अगर मैं खुद कहूँ तो बहुत सारी चीज़ें बदल गई हैं from the time of my grand grandparents and from my parents and till my myself. तो बहुत सारी चीज़ें बदली हैं, आगे बहुत सारी चीज़ें बदलेंगी, लेकिन स्टोरी को अगर हम देखें तो कितना पेन है इस स्टोरी में, है ना, कि एक जो इंसान है वो सोसाइटी में हमने उसको कितना वीक कर दिया है कुछ फालतू के रूल रेगुलेशंस बना के। A splinter from the burning wood falls on Dukhi's head. अब जो आता है हेड पर गिरता है and he shakes it off feeling that it was a punishment he deserved for entering a Brahmin house. अब देखिए वो खुद क्या सोच रहा है, वो सोच रहा है कि ये जो आग मेरे सर में गिरी है ये एक ब्राह्मण के घर पर एंटर होने की वजह से गिरी है, ठीक है। फॉर ब्राह्मण्स इंक्रीजेस, और वो इसके बाद भी वो क्या होता है, ब्राह्मण के लिए उसकी रिस्पेक्ट बढ़ती चली जाती है। इट अब वो क्या कहता है कि ये भगवान का एक तरह से मेरे मेरे ऊपर दंड था। Later the priest wife notices Dukhi's hard work in trying to pierce the log and ask her husband if they should offer him. वो पूछती है, अपने हस्बैंड को पूछती है कि क्या हमें उसको खाना देना चाहिए। The priest replies that Dukhi would eat made from surprising his wife who is reluctant to give Dukhi any food. अब देखिए वाइफ खुद क्या थी, वो बस सिर्फ पूछ रही थी, okay, but she was really interested in giving food, possibly due to his lower caste status. अब वो उसको खाना अपने हाथों से नहीं खिलाना चाहती थी, मीन्स देना तक नहीं चाहती थी, बट uh, बाद में, और इसी वजह से हम देखेंगे कि उसकी डेथ हो जाती है, जो दुखी है उसकी डेथ हो जाएगी डिस्पाइट his hunger. अब वो हंगर के बावजूद Dukhi continues to axe the log. अब वो लगा हुआ तो शायद आएगा, प्रॉब्लम हो जाएगी। Chikuri, a friend of the Gond caste, वो क्या थी, from a friend from Gond caste comes to help but also fails to break the log, explaining that it has, उसमें क्या था, लकड़ी अगर आप लोगों ने किसी ने काटी होगी, ठीक है, जो गांव वगैरह से होंगे, सभी गांव से होंगे, इतना तो सभी ने देखा होगा कि जब किसी लकड़ी में बीच में बड़ा सा नोट आ जाता है तो उस लकड़ी को काटना बड़ा मुश्किल हो जाता है, इवन इम्पॉसिबल टाइप हो जाता है जब एक सिंगल आदमी के लिए। चिकुरी आस्क फॉर, जो चिकुरी है ask for food and Dukhi says he can not digest Brahmin.
फ़ूड डाइजेस्ट नहीं करता, indicating the caste based dietary restrictions. और इवन वो इसके लिए एक कहता है कि जो फ़ूड है वो ब्राह्मण के घर का मैं उसको क्या नहीं करता। Upset that Dukhi has uh, been working hard without being given food, uh, Chikuri leaves. अब ये देखिए जो चिकुरी है वो uh, चल अब वो चला जाता है जो बोरे हैं उनको उठाकर लाने के लिए। Trips carrying two sacks at time and falls asleep from exhaustion. और उस थक के क्या हो जाता है, वो सो जाता है। When Pandit Ghasiram wakes up he finds Dukhi sleeping near the straw, the wood still uncut. He shouts at Dukhi for not taking care of the wood. अब घासीराम जो है वो अपना उठ के आते हैं, देखते हैं कि जो दुखी है अभी तक जो वुड है वो अनकट है, वुड नहीं कटा है। तो वो क्या करते हैं, चिल्लाते हैं दुखी पर। Dukhi wakes up, grabs the axe, makes a final effort to break the wood, fearing the priest might set an uh, inauspicious date for his uh, uh, means एक बुरा दिन ढूंढ uh, कर देंगे किसके लिए, एंगेजमेंट के लिए, इफ ही गेट्स एंग्री, अगर वो दुखी हो जाएगा तो। And repeatedly strike the wood for half an hour. आधे घंटे तक वो उस लकड़ी को फिर से काटने की कोशिश करता है। ही फील्स वो क्या हो जाता है, टूट जाता है, causing the axe to fall from his hand and falls unconscious from exhaustion. और वो क्या हो जाता है, वहां पे अनकॉन्शियस हो जाता है, बेहोश हो जाता है। Pandit Ghasiram tries to wake wake Dukhi but fails. जो पंडित घासीराम है वो कोशिश करता है कि दुखी उठ जाए, लेकिन वो नहीं उठता है। He observes that Dukhi body has gone stiff and tells his wife that, और वो कहता है कि दुखी को देखता है उसकी बॉडी क्या हो चुकी हो गई है और उसको वो मर चुका है। तो इतनी थकान और भूख से वो जो दुखी है वो एक्चुअल में मर चुका है। अब यहाँ पे जो डिसीजन होते हैं, Pandit Ghasiram panics, ask his wife how to deal with Dukhi's dead body. She advises him to inform the tanners who will take care of the body. अब वो थोड़ा पैनिक होते हैं और परेशान होते हैं कि अब इसकी डेड बॉडी से क्या किया, और वो कहते हैं कि वो टैनर्स को बताओ, वो इसको देख लेंगे। The news spread, the Brahmins of the village decide to avoid the road leading to the well as it passes by Pandit's house, believing it is a sinful body of a tanner. अब लोग उस जगह से आना भी पवित्र नहीं मान रहे हैं, लोग वहां से उसका घर।
Body claiming that he was killed by the पूरी जो है वो कहती है मैटर है, वो मारा गया है, ठीक है। Ghasiram tries to convince the tanners to but they refuse fearing it repercussion. अब वो घासीराम जो है वो कन्विंस करना चाहता है लेकिन बाकी लोग उसे नहीं उठाते हैं, उन्हें लगता है कि इससे प्रॉब्लम्स हो सकती है। This house to की है, रात भर आधी रात तक वो रोते हैं। प्रीस्ट की फैमिली क्या होती है इस चीज़ से परेशान हो नहीं पाती है। Due to religious laws Brahmins can not touch the body of tanner leading to stalemate. अब यहाँ पे क्या होता है कि आ, वो बिल्कुल ब्राह्मण है तो वो क्या नहीं कर सकते, टेनर की बॉडी को टच नहीं कर पाते। Frustrated Ghasiram curses referring to them she devils and vampires. वो उन्हें क्या कहते हैं, she devils and vampires कहते हैं, चुड़ैल कहते हैं। And his wife agrees that having a body in the house is means tanner की बॉडी वहाँ पर पड़ी हुई है तो ये ऑस्पिशियस नहीं है, पवित्र नहीं है, uh, शुभ नहीं है। Dukhi's body begin to decompose. अब मॉर्निंग तक उसकी बॉडी जो है वो डिकम्पोज होनी शुरू हो गई, उसमें सड़ना शुरू हो गई है। And emit a foul odour, और उसमें एक गंदी फाउल ऑर्डर आना शुरू हो गई है। Since no tanner come to decide हटा दूँगा। He ties a loop body and drag of the village into fields, और वो दुखी के पैरों में रस्सी डालता है और उसे घसीटते हुए आता है। After returning home Ghasiram purifies, Ghasiram खुद क्या खुद को प्यूरिफाई करता है himself by taking a bath, reciting prayers and sprinkling Ganges water in the house. वो गंगा का जो जल है उसे छिड़क कर पवित्र करता है घर को। Ironically, despite Dukhi's deep respect for Brahmins, his body is eventually eaten by animals and the harsh reality of societal and caste prejudices. और ये एक हार्श रियलिटी थी जो कि हमें देखने को मिलती है। So this is this story और uh, आप लोगों को पूरी स्टोरी आप लोग समझ गए होंगे और वैसे एनालिसिस हम देख रहे हैं बट साथ में आप लोगों को बताया। Deliverance by Premchand serves a direct critique of India caste system. ये कास्ट सिस्टम का क्या है, आ, हम हैं and leading to segregation of people based on societal status. दूसरा Dukhi who reverse reveres Brahmins and fears them. वो क्या करता है, uh, वो बहुत ज़्यादा सम्मान करता है ब्राह्मण्स का। दुखी मीट्स his ब्राह्मण, और जो ब्राह्मण है उसी के घर में क्या होता है, उसका एंड होता है, बुरा एंड होता है। पंडित घासीराम क्या है, वो इंडिफरेंट रहता है Dukhi's death, showing no remorse for someone dedicated to serving others. The priest wife and other Brahmins in the village exhibit similar attitude. और लगभग सभी ब्राह्मण्स का क्या था, इसी तरह का एटीट्यूड था। अगर आगे हम देखें तो Chikuri representing the socially aware individual, वो सोशली क्या है, अवेयर इंडिविजुअल है। Attempts to involve the police and aid the tanner, but he is ultimately powerless against the caste system's constraints, trapped like everyone else. The title Sadgati or Deliverance is Sadgati या Deliverance is का काफी एप्ट अच्छा टाइटल है, मीन सुटेबल टाइटल है। As Dukhi finds liberation from oppressive caste system, उसे लिबरेशन मिल जाता है, मुक्ति मिल जाती है। His life as a tanner prisoner, और वो एक प्रिजनर की तरह लाइफ जी रहा था, having to beg even for something as basic as fire रहा था। His from these struggle can be seen. Finally हम इसे एक पॉजिटिव आउटकम की तरह उसकी डेथ को देख सकते हैं। However, the story leaves many questions unanswered, inviting readers to ponder the future. Will Brahmin family face for action? क्या उन्हें consequences मिलेंगे? What will become Dukhi's wife and daughter? और क्या होगा दुखी, दुखी की wife and daughter को? Will there be police investigation? Police अपने दोस्त के करेगा, but we all know the answers because of that time it was not possible. Uh, will the village undergo any transformation following the tenors? Transformation आएगा, बदलाव आएगा। Ultimately, story suggests that unfortunately nothing will disrupt the status quo of the caste system and life will continue as usual. और life क्या होगी, continue ऐसे ही चलती रहेगी।
होपफुली कि आप लोगों को पूरी स्टोरी अब याद हो गई होगी एंड uh, आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आई होंगी, कैरेक्टर्स आप लोगों ने कर लिए होंगे। बाकी इनके जो आपका ट्रांसलेशन वाला पार्ट है उसके शॉर्ट नोट्स तैयार हो गए हैं, वो मैं आप लोगों को ग्रुप में शेयर कर दूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।